सभी दोस्तों को जय हिंद, वंदे मातरम, राम राम। SSC GD यानी वाली भर्ती का फाइनल कट ऑफ कितना जाएगा, कितना नंबर होगा तो आपका कंफर्म सिलेक्शन होने वाला है। जिन बच्चों का पांच नंबर, तीन नंबर, दस नंबर ज्यादा है उनका सिलेक्शन होगा कि नहीं होगा। फिजिकल मेडिकल डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में तो कितने बंदे पास हो रहे हैं, पासिंग रेशियो क्या है, और SSC GD 24 की भर्ती का ज्वाइनिंग कब तक होगा, ज्वाइनिंग डेट क्या रहने वाला है, इसके बारे में ए टू जेड सारी जानकारी इस वीडियो में मिल जाएगी। वीडियो शुरू से एंड तक जरूर देखना, वीडियो आप सभी के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाला है। जितने भी एस्पिरेंट SSC GD 24 की नई भर्ती की तैयारी में है उन सारे बच्चों के लिए वीडियो मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाला है। क्योंकि दोस्तों अगर कटऑफ के बारे में जानना है तो सबसे पहले हमें यह जानना जरूरी है कि आपकी पासिंग एवरेज क्या है, कितने बच्चे SSC GD 24 वाली भर्ती। Then दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप भी SSC GD 25 की नई भर्ती की तैयारी कर रहे हो तो आप सभी के लिए फिजिक्स वाला की one of the best previous year solve book आ चुकी है। इस बुक के बारे में ए टू जेड सारी जानकारी आज मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। आइए चलते हैं दोस्तों, फिजिक्स वाला के one of the best previous year solve book आ चुकी है आप सभी के लिए। इसमें 2023 से लेकर 2024 तक के सभी बहुमूल्य क्वेश्चन मिलने वाले हैं और इसमें आपको फ्री ऑफ कॉस्ट दोस्तों ऑनलाइन टेस्ट सीरीज भी मिल जाएगा। जैसे ही आप क्यूआर कोड को स्कैन करोगे ये दोस्तों आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलने वाला है। यहाँ पे आप देख सकते हैं टॉपिक वाइज दोस्तों एनालिसिस किया गया है, कौन कौन से टॉपिक ज्यादातर क्वेश्चन किए थे पूरा एनालिसिस करके यहाँ पे डाला गया है। ये रहा क्वेश्चन और यहाँ पे दोस्तों आपको शॉर्ट एग्जाम्पल के साथ डिटेल क्वेश्चन का आंसर मिल जाएगा। तो ये बुक आपसे पूरी पूरी सहायता करने वाली है। फिजिक्स वाला के one of the best previous solve book रहने वाली है ये वाला। आपको ए टू जेड सारी जानकारी दे दी है प्रीवियस ईयर सॉल्व बुक के बारे में और ये बुक आपके हिंदी और इंग्लिश दोनों सब्जेक्ट में अवेलेबल हो जाएगा। और जिन बच्चों को चैप्टर वाइज सॉल्व बुक से तैयारी करनी है उनके लिए एक और बुक आती है फिजिक्स वाला की, आप यहाँ पे देख सकते हैं, जिसमें आपको चैप्टर वाइज सॉल्वर बुक मिल जाएगा। इसमें आपके हिंदी, इंग्लिश, रीजनिंग सभी के दोस्तों सेपरेट टॉपिक वाइज क्वेश्चन मिलने वाले हैं। इसी के साथ इसमें आपको 5200 टीसी एमसीक्यू प्लस क्वेश्चन मिल जाएगा, 20 आपको प्रैक्टिस सेट मिलने वाला है, 10 आप ऑनलाइन सीबीटी एग्जाम दे सकते हो। इसी के साथ 10 आपको करंट अफेयर्स की बुक मिलने वाली है। जैसे आप क्यूआर कोड स्कैन करोगे ये सारी फैसिलिटी इस बुक अवेलेबल हो जाएगी। तो ये सारे बुक का लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, जो कि आपको अमेज़न और फ्लिपकार्ट अवेलेबल हो जाएगा। तो वहां से आप इस बुक को परचेस कर सकते हो और अपना सिलेक्शन पक्का कर सकते हो अब की बार SSC GD 25 की नई वाली भर्ती में। Then दोस्तों हम लोग चलते हैं अपने टॉपिक के ऊपर, भर्ती में पास हो रहे हैं फिजिकल मेडिकल, ये हम जानेंगे तभी हम लोग कैलकुलेट कर सकते हैं कितना कट ऑफ जाएगा। तो हम लोग पासिंग एवरेज की बात करें तो आप सभी को पता है एक से लेकर सातवें दिन तक टोटल 100 कैंडिडेट्स को बुलाया गया था फिजिकल के लिए और उसमें से भैया मात्र आप कितने बंदे पहुंच रहे थे तो 30 से लेकर 25 बंदे ही पहुंच रहे थे फिजिकल देने के लिए। और इसमें से ऐसे बहुत सारे बच्चे हैं जो कि आपके फिजिकल में फेल हो जा रहे थे, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में फेल हो जा रहे थे, बाद बाकी मेडिकल तक पहुंचते पहुंचते पासिंग एवरेज जो था 15 से लेकर 20% का एवरेज में बच्चे पास हो रहे थे एक से लेकर सातवें दिन के भीतर, और एब्सेंट भैया 50 से लेकर 55 बंदे हो रहे थे। लेकिन आप सभी को पता है सातवें दिन के बाद जो आठवें दिन से आपका फिजिकल स्टार्ट हुआ उसमें 140 बंदों को बुलाना शुरू किया गया हर सेंटर में, और उस समय 50 लेकर 55 बंदे प्रेजेंट हो रहे थे और मेडिकल ग्राउंड फिट होते होते 20 से लेकर 25 बंदे बच जा रहे थे। मतलब सातवें दिन के बाद जो आपका आठवें दिन से फिजिकल चला है उसमें पासिंग एवरेज बढ़ा है, 20 से 25% का एवरेज हो गया है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि एवरेज 50% का हुआ हो, एवरेज वही जो 15 से 20 था वो अब 25 हो गया, मतलब 5% का एवरेज बढ़ा है फिजिकल पास होने का, मेडिकल पास होने का। तो अगर हम लोग कैलकुलेट करें कि अब की बार कितना बंदे पास हो रहे हैं फिजिकल, कितने बंदे फेल हो रहे हैं, तो अगर फिजिकल मेडिकल सब कुछ लिया जाए तो दोस्तों मैं बता दूं 3,50,000 प्लस कैंडिडेट्स को बुलाया गया था। अगर इसमें से 20% का भी एवरेज उठाया जाए कि 20% बच्चे सब क्लियर कर रहे हैं, तो 70,000 प्लस बच्चे अब की बार आपका फिजिकल मेडिकल सब कुछ क्लियर करेंगे अगर 20% का एवरेज उठाया जाए। आप लोग बोलोगे नहीं 20% का एवरेज बहुत कम होता है सौरभ भैया, बहुत सारे बच्चे फिजिकल मेडिकल पास कर रहे हैं, आप बहुत ज्यादा कम निकाल रहे हो और ज्यादा चलो चलो 20% हम लोग हटाते हैं, 20% का एवरेज उठाओगे तो करीबन 1,05,000 प्लस कैंडिडेट्स क्वालिफाई होंगे SSC GD physical medical document verification. और टोटल पोस्ट की संख्या कितनी है आप यहाँ पे देख सकते हैं 46,000 प्लस, और कितने बंदे क्वालिफाई करेंगे 1,05,000 प्लस। तो आप इसमें आप इमेजिन लगा सकते हो कि आपका कट ऑफ कितना हाई जाएगा और कितना लो जाने वाला है। दोस्तों अगर हम लोग एक कट ऑफ की बात करें कि कितना नंबर पे सिलेक्शन हो जाएगा, तो मेरे अकॉर्डिंग जो आपके हिंदी वाले स्टेट है उनका 11 नंबर प्लस होगा, तो उनको कोई ना कोई पोस्ट पे आराम सिलेक्शन मिल जाएगा। और जो आपके नॉन हिंदी वाले स्टेट है, यहाँ पे अगर आपका 10 नंबर से लेके 9 नंबर तक भी है तो भैया आपका सिलेक्शन होने के पूरे पूरे चांसेस हैं। तो आप ये देख लो। और जो यूपी वाले स्टेट से बिलोंग करते हैं उनके लिए तो भैया चांदी ही चांदी, उनका ज्यादा हाई कट ऑफ नहीं जाएगा। प्लस 4 से लेके प्लस 5 नंबर अगर उनका है तो उनका कंफर्म सिलेक्शन होने वाला है। यूपी वाले स्टेट की मैं बात कर रहा हूँ, इससे ज्यादा कट ऑफ नहीं जाएगा, यही नंबर में आपका सिलेक्शन हो जाएगा। क्योंकि अब की बार जो आपका कट ऑफ है वो बढ़ेंगे जरूर, ऐसा बात नहीं कट ऑफ नहीं बढ़ेगा। आप सोचो कट ऑफ क्यों नहीं बढ़ेगा, तो मैं आप बता रहा हूँ कट ऑफ इसलिए बढ़ेगा क्योंकि पोस्ट की संख्या तो छियालीस हजार प्लस है, 30% के एवरेज में बच्चे पास होंगे तो 1,05,000 प्लस बच्चे पास होने वाले हैं। तो डेफिनेटली बच्चों को तो काटना है ही, तो उसके लिए नंबर आपके इंक्रीज होने वाले हैं, ये आपको याद रखना है। इस साथ अगर हम प्रीवियस ईयर का कट ऑफ देखें तो आप देख सकते हैं प्रीवियस ईयर में बहुत सारे ऐसे स्टेट हैं जहां पे 3 नंबर, 4 नंबर, 5 नंबर, 14 नंबर, 16 नंबर तक बढ़ा हुआ है। और अब की बार भी सेम ही होने लगा, कुछ स्टेट ऐसे भी होंगे जहां पे 5 या 7 नंबर वाला का नौकरी हो जाएगा, पर वो सारे स्टेट नॉन हिंदी वाले स्टेट हैं और वहां पे पहाड़ी क्षेत्र में बिलोंग करते हैं। लेकिन जितने हिंदी वाले स्टेट हैं उनका आप हर बार उठा के देख लो, उनका मैक्सिमम कट ऑफ बढ़ा ही है, ज्यादा ही हुआ है, कभी कहीं कोई स्टेट में कम नहीं हुआ होगा। हर स्टेट में 13, 14, 15, 16 नंबर तक उनका इंक्रीज हुआ है, हिंदी स्टेट की मैं बात कर रहा हूँ। तो ये आपके रहेंगे। तो ये आपका दोस्तों मैं आपको सही जानकारी दे दी है। इतना अगर आपका प्लस है तो आप पूरा पूरे दोस्तों अपने आपको सेफ मान सकते हो। 9 से लेके 11 नंबर तक हिंदी वालों का 11 नंबर तक और नॉन हिंदी वालों का 10 से 9 नंबर तक। इसी के साथ मैं आपको एक चीज और बताना चाहता हूं कि जितने भी एस्पिरेंट SSC GD 24 वाली भर्ती की तैयारी में लगे हुए हैं उनका 5 नंबर प्लस है, चार नंबर प्लस है, तो वो भैया टू थाउजेंड फोर वाली भर्ती, टू थाउजेंड फाइव भर्ती की तैयारी करो, मौका आपके पास अभी है, बाद में मौका नहीं मिलेगा। क्योंकि देखिए अगर हम लोग ज्वाइनिंग की बात करें कि SSC GD 24 वाली भर्ती का ज्वाइनिंग कब तक होगा, तो ज्वाइनिंग के आपको मैं यहाँ पे डेट बता देता हूँ, ये आपका पूरा मैं आपको ऑफिशियल जानकारी के साथ बताने वाला हूँ। तो दोस्तों आपका जो रिजल्ट होगा आप यहाँ पे देख सकते हैं, रिजल्ट जो आपका जारी होने वाला है वो आपका नवंबर दो हजार, नवंबर 2024 से लेके दिसंबर 2024 के बीच में रिजल्ट जारी हो जाएगा। और आपका जो ज्वाइनिंग होगा वो जनवरी 2025 में आपका होने वाला है। मतलब आपका जो ज्वाइनिंग होगा वो जनवरी महीना में हो जाएगा, आपको टेंशन की कोई जरूरत नहीं है। SSC GD 24 वाली में भर्ती की बात कर रहा हूँ और 25 वाली भर्ती का दिसंबर में ज्वाइनिंग हो जाएगा 2025 में। तो जिन बच्चों का भी नंबर कम है, डीमोटिवेट नहीं होना है, पूरे तैयारी में अपने 100% देना है। और अभी मैं बता रहा हूँ जितने भी छोटे मोटे स्टेट है उन सारे स्टेट का ऑलमोस्ट आपका फिजिकल खत्म हो चुका है। अब कुछ ऐसे जो बड़े बड़े स्टेट है उनका फिजिकल चल रहा है, बाद बाकी छोटे मोटे जो भी स्टेट थे उन सभी का फिजिकल निपटा दिया गया है ऑलमोस्ट। तो मैंने आपको सारी जानकारी दे दी है, अब आपको तैयारी करनी है। जितने भी बच्चों का नंबर 5 नंबर, 3 नंबर, 2 नंबर है, उन लोग को आशा छोड़ के नई भर्ती की तैयारी में लग जाना चाहिए। वो मुझे पता है मेडिकल फिजिकल सब क्वालिफाई कर चुके हैं, बट उन लोगों को नई भर्ती की भी तैयारी करनी पड़ेगी, क्योंकि सिलेक्शन चाहिए तो आपको मेहनत करना पड़ेगा। और जिन लोगों का 10 नंबर से लेकर 11 नंबर तक ज्यादा है वो अपने आप को सेफ मान सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब उनको भैया नौकरी के लिए आराम से अपने आप को प्रिपेयर करना है, डॉक्यूमेंट वगैरह रेडी करनी है। लेकिन जिन लोगों का 3-4 नंबर ज्यादा है उनको भैया तैयारी करनी नई वाली भर्ती, क्योंकि नई वाली भर्ती का भी जो एग्जाम है वो जनवरी 25 या 26 तारीख से स्टार्ट होने वाला है। तो अगर आप तैयारी नहीं रखोगे तो फिर सिलेक्शन नहीं हो पाएगा, क्योंकि आपकी तरफ बहुत सारे बच्चे तैयारी कर रहे हैं बट सबका सिलेक्शन नहीं हो रहा। तो फाइव वाली भर्ती में भी बावन लाख प्लस फॉर्म अप्लाई हुए हैं, ये चीज आपको याद रखना है। तो वहां भी फॉर्म अप्लाई की संख्या ऐसी नहीं कि बहुत ज्यादा कम है, आपको बैठे बैठे नौकरी मिल जाएगी, नहीं, वहां पे ट्वेंटी फोर वाली भर्ती से भी ज्यादा कॉम्पिटिशन देखने को मिलेगा ट्वेंटी फाइव वाली भर्ती में। इसलिए तैयारी अभी से करनी है कि बाद में जब आप फिजिकल मेडिकल क्वालिफाई हो जाओ तो आपको मन में डर ना रहे कि मेरा 3 नंबर ज्यादा है, मेरा 2 नंबर ज्यादा है, मेरा सिलेक्शन होगा कि नहीं होगा, मेरा होगा तो क्या होगा सौरभ भैया बताइए, बहुत ज्यादा डर लग रहा है। वो आपका जो डर का माहौल आपके अंदर है ना, वो चीज खत्म हो जाना चाहिए, बस मैं इतना ही चाहता हूँ। तो आप तैयारी में लग जाओ और पूरा पूरी भैया मैं बता रहा हूँ, जिन लोगों का 10 से नंबर से लेके आपके 9 नंबर तक ज्यादा है वो भैया पूरा पूरा अपना सिस्टम में बैठ जाओ, कोई भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। अब हिंदी वालों का कटऑफ इसलिए भी बढ़ता है कि आपने देखा होगा हाल ही में जितने प्रीवियस ईयर की भर्ती है, हिंदी वाले स्टेट का कटऑफ भैया बहुत डेंजर बढ़ा है। आप देख सकते हैं 14 नंबर बढ़ गया है, कहीं पे 13 नंबर बढ़ा हुआ है, कहीं पे 20 नंबर बढ़ा हुआ है। तो हिंदी वाला स्टेट का कटऑफ बढ़ता ही है। बात बाकी ज्वाइनिंग की मैं आपको सारी जानकारी दे दी है। अब आपको एक ही चीज करना है, देखिए फिजिकल वगैरह अभी तक चल ही रहे हैं, फिजिकल बहुत सारे स्टेट खत्म हो चुका है, लेकिन छोटे मोटे स्टेट का अभी भी चल रहा है। और ये कब तक चलेगा तो ये आप यहाँ देख सकते हैं, ये ये दोस्तों आप कब तक चलेगा तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये जो आपका चलने वाला है ये नवंबर 8 तारीख तक चलेगा। तो मेरे दोस्त आप सब तैयारी में लग जाओ और आप लोग का जिन लोगों का सिलेक्शन हो गया है, सब कुछ मेडिकल फिजिकल रेडी हो चुके हैं, उनको टेंशन की कोई जरूरत नहीं है। बात बाकी अगर हम री मेडिकल की बात करें, री मेडिकल में कितने बंदे फिट हो रहे हैं, तो जितने भी बंदों को री मेडिकल मिला हुआ है उनमें से अभी मैक्सिमम बच्चों को पास कर दिया जा रहा है। पासिंग एवरेज की बात करें तो 60% के एवरेज में बच्चों को पास किया जा रहा है री मेडिकल में।
और 40 परसेंट के एवरेज में बच्चों को फेल किया जा रहा है। तो अगर आपको रीमेडिकल भी मिल रहा है तो घबराने की जरूरत नहीं है, आपको फेल नहीं किया जाएगा। 60 परसेंट के एवरेज में बच्चों को रीमेडिकल में पास किया जा रहा है। मेरे पास जो सेंटर की इन्फॉर्मेशन है वो इन्फॉर्मेशन मैं आपको दे रहा हूँ। ऑलमोस्ट तो दोस्तों ऐसे बहुत सारे सेंटर है जहाँ का फिजिकल मेडिकल सब खत्म हो चुका है, लेकिन बहुत सारे ऐसे सेंटर है जहाँ पे फिजिकल मेडिकल चल रहा है, क्योंकि उनका स्टेट का पॉपुलेशन ज्यादा है, इसीलिए वो लोग अभी तक खत्म नहीं हुआ है। ये आपका दोस्तों नवंबर आठ तारीख तक सब कुछ खत्म होगा। और जिन बच्चों को रीमेडिकल मिला हुआ है, रीमेडिकल का प्रोसीजर चल रहा है। बहुत सारे बच्चों को स्किन में, आई में, नौकनी, वेरिकोज वैन, ये सब में रीमेडिकल दिया जा रहा है। तो अगर आपको भी रीमेडिकल मिला है तो घबराने की जरूरत नहीं है, छाती ठोक के जाना है रीमेडिकल देने के लिए और हंड्रेड परसेंट रीमेडिकल क्वालिफाई करके आना है। आपका सिलेक्शन होगा, इसकी गारंटी मेरी रही। बस आपको तैयारी रखनी है और हार नहीं मानना और डीमोटिवेट नहीं होना। डिमोटिवेट हो गए तो फिर सिलेक्शन नहीं हो पाएगा। तो भैया तैयारी में लग जाओ। और जिनका भी दस नंबर से लेकर ग्यारह नंबर ज्यादा है वो अपने आप को एक सेफ कैटेगरी में मान सकते हैं, लेकिन वो भी भैया अपने हिसाब से, क्योंकि अगर आप हिंदी वाले स्टेट से हो तो ग्यारह नंबर प्लस और नॉन हिंदी वाले स्टेट से आठ से नौ नंबर में, लेकिन उससे ज्यादा कम नंबर है तो फिर आपको बहुत ज्यादा कम चांस है कि आपका सिलेक्शन होगा। इसलिए नई वाली भर्ती की तैयारी में लग जाओ, घर में बैठने से कुछ नहीं होगा। अभी आरपीएफ कांस्टेबल एसआई की भर्ती आई हुई है, उसका भी एग्जाम आपके जनवरी में होने वाला है। इसी के साथ SSC GD की नई वाली भर्ती का भी एग्जाम जनवरी में ही होने वाला है। आप जितनी तैयारी करोगे, जितने कोऑर्डिनेशन से तैयारी करोगे, उतना जल्दी आपका सिलेक्शन होगा। और तैयारी नहीं करोगे तो फिर सिलेक्शन नहीं होगा। कि आपकी तरह बहुत बच्चों ने फॉर्म भरा है, सभी का नौकरी नहीं होता है। नौकरी सिर्फ उन बच्चों का होता है जो डेडिकेशन तैयारी करते हैं, जिनको वर्दी चाहिए उन्हीं का सिलेक्शन होता है। मेरे दोस्तों आपको वर्दी का जुनून लाना पड़ेगा, मेहनत करनी पड़ेगी। अगर मेहनत करोगे तो सिलेक्शन इंतजार कर रहा है। और अब की बार भैया मैं बता रहा हूँ, फुल माल लेके वर्दी इंतजार कर रही है। तो अगर वर्दी चाहिए तो मेहनत करनी पड़ेगी, कि बहाने सबके पास होते हैं पर रिजल्ट सबके पास नहीं होता, और जिसके पास रिजल्ट होता है उसके बहाने नहीं होते। ये चीज याद रखना। तो मेहनत करो, सिलेक्शन इंतजार कर रहा है। जय हिंद, जय भारत, लव यू मेरे सारे भाइयों को।